नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब आप लोग मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर में जाकर Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। उसके बाद सर्च बॉक्स में जाकर आप मुझे फॉलो कर पाएंगे, जहां मैं आपको एसएससी, बैंक और रेलवे संबंधित कोर्स प्रोवाइड करूंगा। अगर आप ये प्रक्रियाएं नहीं कर पा रहे हैं तो आपके पास एक ऑप्शन और भी है। आप नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलेंगे, जहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक को ओपन करते ही आप हमको डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Railway bharti 2018 की परीक्षा में कौन सी दो बातें हैं जो इस बार होने वाली हैं, जो पहले नहीं होती थी। इस विषय पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप वास्तव में तैयारी करना चाहते हैं Railway bharti 2018 के किसी भी पद के लिए, तो आपसे एक निवेदन है, नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको लगातार अच्छी से अच्छी और बेहतर तैयारी कराई जाएगी। तो दोस्तों जितने भी लिंक है वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप एक एक करके सभी से ऐड हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको रेलवे भर्ती से संबंधित प्रैक्टिस सेट, मॉडल पेपर और अच्छी से अच्छी पीडीएफ बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों ये दो बड़े बदलाव होने वाले हैं, परीक्षार्थी देख सकेंगे अंकपत्र, यानी इस बार से आप अंकपत्र भी देख सकते हैं। और दूसरा बदलाव ये है, आरआरबी कट ऑफ मार्क्स के बारे में भी दी जाएगी जानकारी। पूरी जानकारी लेते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड प्रशासन रेलवे की तमाम भर्ती परीक्षाओं में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को राहत देने जा रहा है। बोर्ड ने परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को उनका अंकपत्र दिखाने की तैयारी शुरू कर दी है। रेलवे बोर्ड स्तर पर इसका मंथन चल रहा है। इस बार ग्रुप सी व ग्रुप डी के नब्बे हज़ार से ज़्यादा पदों पर होने वाली भर्ती परीक्षा में यह व्यवस्था शुरू की जाएगी, यानी अभी तक नहीं होता था, इस बार से यह व्यवस्था शुरू की जाएगी। लंबे समय में रेलवे भर्ती परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी शिकायत करते आ रहे हैं कि परीक्षा का जब रिजल्ट आता है तो उन्हें अंकपत्र मुहैया कराया जाए। इसके अलावा परीक्षा का कट ऑफ मार्क्स भी परीक्षार्थियों को बताया जाए। इस संबंध में इलाहाबाद समेत देश के सभी रेलवे भर्ती बोर्ड पर सूचना के अधिकार कानून आरटीआई के तहत ढेरों आवेदन भी आते हैं। लगातार मिल रही इन शिकायतों को देखते हुए बोर्ड बोर्ड स्तर पर मंथन किया गया है कि परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों के कट ऑफ मार्क्स एवं उनके अंकपत्र चरणबद्ध तरीके से जारी किए जाएंगे। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी खबर है कि आप अगर परीक्षा देते हैं तो आपके आपका अंकपत्र और कट ऑफ मार्क्स आप देख सकते हैं, जैसा कि पहले नहीं होता था। इस बार से ऐसी संभावना है कि ऐसा आपको दिखाया जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों यही थी बड़ी जानकारी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी था। इसको ज़रूर देख लीजिए, इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।